वेलकम दोस्तों, नमस्कार साथियों। आज की अभ्यास श्रृंखला का दोस्तों अभ्यास प्रश्न आज का है दोस्तों थर्टीन नंबर। मीथेन गैस निम्न में से किस से निकलती या उत्सर्जित होती है? ए ऑप्शन केवल धान के खेतों से, बी ऑप्शन है केवल दीमक की बामी से, सी ऑप्शन ए और बी दोनों, या डी ऑप्शन उपर्युक्त में किसी से नहीं। मित्रों बड़े ध्यान से चुन करके इसका आंसर भेजिएगा। इसका दोस्तों सही आंसर मैं कल के अभ्यास प्रश्न के साथ बताऊंगा। मित्रों जो कल का अभ्यास प्रश्न था वो था आपका निम्नलिखित में से कौन स्वावासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण है, मीन्स स्वशासन या स्वावासन। ये दोस्तों इन सीटू कंजर्वेशन होता है। मैंने कल इंग्लिश में भी बोला था, आपको हिंदी में भी बोला था, परंतु आप लोगों को पढ़ाने के बावजूद क्लास में अपने आंसर गलत दिए हैं। दोस्तों मन दुखित हो जाता है आपको पढ़ाने के बावजूद आप गलत आंसर करते हैं तब। इसका दोस्तों सही आंसर है, पहले आप सुनिएगा, बी ऑप्शन सही है, वनस्पति बाग। जो दोस्तों बाग है, बाग आप लगाते हैं, प्रकृति इसका संरक्षण नहीं करती, आप प्राकृतिक स्थान पर ही इसका संरक्षण नहीं करते, बाग आप अपने स्पेशल जगह पर लगाते हैं तो वो आपका एक्स सी टू होता है, बहिर्जनित होता है। मित्रों नोट कर लीजिए, इन सीटू कंजर्वेशन जो है आपका प्रकृति के वसी वास स्थान, मीन्स प्रकृति के ही उसी निवास स्थान पर उनका संरक्षण कर दिया जाए, वो इन सीटू संरक्षण या स्वावासन या स्वशासन संरक्षण कहलाता है। क्लियर मित्रों? और एक्स सीटू ऐसा प्राकृतिक संरक्षण जो प्रकृति से उठा करके मनुष्य अपने किसी स्पेशल जगह पर संरक्षण प्रदान करे, वो एक्स सीटू कंजर्वेशन कहलाता है। क्लियर मित्रों? जैसे जीन बैंक, सीड बैंक, आपका जू, चिड़ियाघर, ये आपका एक्स सीटू के अंतर्गत आता है, जबकि जैवमंडलागार, राष्ट्रीय उद्यान, पवित्र उपवन, ये आपके इन सीटू के अंतर्गत आते हैं। और मित्रों आज का जो नया श्रृंखला स्टार्ट की है मैंने, जो वन लाइनर क्वेश्चन मेरे द्वारा चुने गए हैं उनका दोस्तों मैं रिवीजन करा रहा हूँ, उसे देखिएगा आज का वीडियो। ओके मित्रों, इसका आंसर भेजिए, थर्टीन क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्लियर मित्रों? Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।